Welcome teacher capsule. Teacher capsule में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। मैं मोहन सोनी यहाँ पर लाया हूँ आप सभी लोगों के लिए बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन। साथियों, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर रेलवे के द्वारा आपकी बहुत अच्छी वैकेंसी आपकी निकाली गई है। RPF रेलवे की वैकेंसी आपकी निकली हुई है। साथियों, यहाँ पर मैं आपको एक एक करके सारा का सारा इन्फॉर्मेशन आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको फार्म भरना है, उसकी एलिजिबिलिटी आपकी क्या है, उसमें कितना फ़ीस लगेगा, कितनी वैकेंसी हैं, कौन-कौन सी पोस्ट है, क्या-क्या आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए, एक एक करके हम लोग पूरा का पूरा आपको जानकारी देंगे। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिए, पूरा का पूरा आपको इन्फॉर्मेशन आपको पता चल जाएगा कि आपको जो रेलवे का वैकेंसी निकला हुआ है उसको कैसे भरना है, उसमें क्या-क्या एलिजिबिलिटी है, कौन-कौन से लोग उसको भर सकते हैं, कौन-कौन से लोग उसको नहीं भर सकते हैं। तो एक एक करके हम लोग पूरी की पूरी चर्चा करते हैं। देखिए साथियों, यहाँ पर बता दें कि यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के द्वारा आपकी वैकेंसी निकाली गई है। और इसमें मैं आपको बता दूं, ये RPF यानी कि रेलवे पुलिस फोर्स आपका है, इसका फुल फॉर्म आपका रहता है। और ये आपकी दो वैकेंसी आई हैं, एक आपकी आई है सब इंस्पेक्टर के लिए साथियों, एक आपकी आई है सब इंस्पेक्टर के लिए, और एक आपकी आई है किसके लिए, कांस्टेबल के लिए। किसके लिए आई है? एक सब इंस्पेक्टर के लिए आई, एक कांस्टेबल के लिए आई है। इसी के अलावा मैं आपको बता दूं कि ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म आपका कब से भरना शुरू होगा, ये मैं आपको बता दूं साथियों, ये विज्ञप्ति आई है, अभी फार्म भरना फिल नहीं हुआ है। जो आपका एप्लीकेशन फार्म आपका भरा जाएगा वो आपका पंद्रह अप्रैल से भरा जाएगा। कहाँ से भरा जाएगा? ओपनिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन पंद्रह चार दो हज़ार चौबीस यानी कि पंद्रह अप्रैल से फार्म भरना शुरू होगा। और इसी के अलावा ये आपका कब तक भरा जाएगा, तो साथियों ये आपका चौदह मई तक आपका फार्म भरा जाएगा। ठीक है, यानी कि पंद्रह अप्रैल से फार्म भरने शुरू हो रहे हैं और चौदह मई तक आपके फार्म भरे जाएंगे। तो ये आपका कब से फार्म भरना और कब से क्लोजिंग डेट आपकी क्या है, ये आपको पता चला। इसके बाद मैं आपको थोड़ा सा आगे लेके चलूँ तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि और क्या-क्या इसके लिए आपके हैं। तो इसमें हम लोग देखते हैं, देखिएगा साथियों कि पे स्केल आपका क्या है, ये भी चर्चा हम लोग कर लेते हैं। सब इंस्पेक्टर के लिए अगर अपन देखना चाहें तो यहाँ पर सब इंस्पेक्टर के लिए हम लोगों को ग्रेजुएट होना चाहिए। जो भी, अ, अगर सब इंस्पेक्टर के लिए एसआई का फार्म भरेगा, रेलवे का एसआई का, तो उसके लिए ग्रेजुएट होना आपका कंपलसरी बहुत है। अगर जिसके पास में स्नातक नहीं है तो वो आपका इसका फार्म नहीं भर सकता है। इसकी सैलरी क्या है, तो साथियों इसकी सैलरी आपकी है पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये होगी। और इसी के अलावा आपका क्या रहता है, आपका एज लिमिट इसकी क्या होगी, तो बीस साल से अट्ठाईस साल इसकी एज लिमिट है, यानी कि मिनिमम एज बीस साल और मैक्सिमम एज ट्वेंटी एट ईयर आपकी होनी चाहिए। साथियों इसमें मैं बता दूं कि आप लोगों को अगर रिजर्व कैटेगरी में आते हो तो रिजर्व कैटेगरी वालों के लिए अलग से छूट का प्रावधान किया जाता है। ये जनरल वालों के लिए कि यानी कि सभी लोगों के लिए बीस से अट्ठाईस साल आपकी एज है। इसके अलावा अगर आप एससी कैटेगरी, ओबीसी कैटेगरी में अगर आते हो तो उसके लिए अलग से आपको छूट प्रदान की जाएगी। और इसकी वैकेंसी कितनी है, तो एसआई के लिए, सब इंस्पेक्टर के लिए चार सौ बावन पोस्ट आपकी है। और इसके अलावा अगर मैं कांस्टेबल की बात करूं तो ये आपका कांस्टेबल का बात अगर मैं करूं तो वो आपका कांस्टेबल में आपका केवल और केवल एलिजिबिलिटी आपके पास में हाई स्कूल पास आपकी होनी चाहिए। ये देखिए अच्छी बात है, तो इसलिए इस फार्म को बहुत सारे बच्चे भरेंगे, क्योंकि जिसका टेंथ पास हो गया वो सारा का सारा इस फार्म को भर सकता है। और इसकी जो सैलरी आपकी रहेगी ना वो आपकी इक्कीस हज़ार सात सौ। साथियों मैं आपको बता दूं गवर्नमेंट नौकरी की सैलरी बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखती है, क्योंकि इंपॉर्टेंट आपका रहता है जीवन भर का ठेका। इसलिए हम लोग सरकारी नौकरी की तरफ थोड़ा सा अग्रसर रहते हैं ताकि हमारी लाइफ सिक्योर हो सके, हमारे परिवार की लाइफ सिक्योर हो सके। इसके अलावा इसकी एलिजिबिलिटी की अगर मैं एज की बात करूं तो साथियों एसआई में तो बीस साल थी मिनिमम एज, पर यहाँ पर मिनिमम एज अट्ठारह साल है, यानी कि अट्ठारह साल की उम्र अगर आप पूरी कर चुके हो गए तो आप फार्म को डाल सकते हो। अट्ठारह से अट्ठाईस साल इसकी लिमिट आपकी मानी जाएगी। इसकी पोस्ट कितनी है, तो कांस्टेबल है तो यहाँ पर चार हज़ार दो सौ आठ की पोस्ट है और टोटल अगर रेलवे में मानी जाए तो चार हज़ार छः सौ साठ आपकी वैकेंसी है इस बार इन्होंने निकाली है। इसके अलावा थोड़ा सा मैं आपको और देख लेता हूँ। दिस, इसमें थोड़ा सा पढ़ने की कोशिश करते हैं। This include relaxation of three years. देखो अभी मैंने आपको थोड़ा सा बताया था कि इसमें तीन साल आपका छूट दिया गया, यानी कि इसके पहले जो एज थी वो आपकी केवल पच्चीस साल तक थी। देखिएगा थोड़ा सा ऊपर अगर आप देख पाओगे यहाँ पर पच्चीस साल ट्वेंटी फाइव ईयर थी, यहाँ पर, यहाँ पर जो अट्ठाईस साल आप देख पा रहे होगे यहाँ पर केवल पच्चीस साल आपकी थी। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ उन्होंने लिखी है कि कोरोना आने की वजह से, किसके आने की वजह से साथियों, यहाँ पर लिखा आपका कि एज कोविड नाइन्टीन की वजह से तीन साल आपको एक्स्ट्रा आपके दिए गए हैं एज लिमिट में, तो इसलिए आप लोगों को पच्चीस साल से तीन बढ़ाकर अट्ठाईस साल आपका कर दिया गया। ठीक है साथियों, इस तरीके से यहाँ पर आप लोगों ने देखा। और थोड़ा सा अगर मैं आगे देखना का चाहूँ, ये आपकी एज लिमिट आपकी जनरल वालों की है, ओबीसी वालों के लिए अतिरिक्त आपकी छूट आपको अलग से दी जाएगी। और यहाँ पर हम लोग सारे के सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखते हैं। एक चीज़ यहाँ पर हम लोग आपको और काम की चीज़ बता देते हैं कि इसके फार्म की फ़ीस आपकी कितनी होगी साथियों। तो यहाँ पर जो फार्म की फ़ीस आपकी जो रहेगी ना वो आपकी है पाँच सौ रुपये। फॉर्म की फ़ीस आपकी पाँच सौ रुपये है, यहाँ पर देख पा रहे होगे आप लोग। लेकिन साथियों एक चीज़ अच्छी बात यह है कि फार्म की फ़ीस तो पाँच सौ रुपये है, लेकिन इसमें चार सौ रुपये चार सौ रुपये रेलवे मंत्रालय के द्वारा आपको वापस कर दी जाएगी, यानी कि चार सौ रुपये आपके तुरंत ही आपके वापस आ जाएंगे खाता में। जैसे अगर आप लोग कोई भी एग्ज़ाम, जो भी स्टूडेंट एग्ज़ाम देता है उसके फीस वापस आएगी। अगर आप एग्ज़ाम नहीं देते तो आपकी फ़ीस वापस नहीं आएगी। ठीक है साथियों, और यहाँ पर आपके ढाई सौ रुपये जो आपके होंगे, अगर आप रिजर्व कैटेगरी में हो, एस सी या एस टी हो तो आपके ढाई सौ रुपये होंगे, और इन ढाई सौ रुपये में ढाई सौ रुपये उसके वापस कर दिए जाएंगे एग्ज़ाम होने के बाद में। ठीक है साथियों, तो इस तरीके से आप लोगों ने पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर अच्छे से देखी है। और ये आपका जो पेपर होगा वो आपका ऑनलाइन पेपर आपका रहेगा, ऑनलाइन मोड पर आपका रहेगा, सीबीटी मोड पर रहेगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम आपका रहेगा। इसी तरीके से अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेशन की इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप लोग कमेंट करके मुझे बताइए कि सर जी ये चीज़ चाहिए, ये चीज़ चाहिए। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता तब भी आप कमेंट सेशन में कमेंट करके पूछ सकते हो साथियों। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसी तरीके से और कौन से वीडियोज़ आपको चाहिए, कौन सी इन्फॉर्मेशन आपको समझ में नहीं आ रही है, वो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए और वीडियो को शेयर अवश्य करिए। ठीक है साथियों, जय हिंद, जय भारत।